प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का एक घंटे 17 मिनट का एक इंटर्व्यू देखा उस इंटर्व्यू में प्रधान मंत्री कह रहे कि अभी जो हुआ है वो ट्रेलर है अरे प्रभू 3612 दिन सरकार चलाने के बाद ये ट्रेलर है ये सुनकर देश की जनता आशंकित हो गई है भैबीत है घबरा गई है कि अगर ट्रेलर ऐसा है तो पिक्चर कैसी दिखा सकते है ये ट्रेलर में ही हमने इस देश में 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी ट्रेलर में ही कमर तोड महेंगाई ट्रेलर में ही आटा दही पढ़ाई दवाई सब पर GST ट्रेलर में ही हमने महिलाओं को आशंकित महिलाओं को भेभीत महिलाओं को बूटो के तले रॉंदते हुए और आप यौन शोषर को कैसे संगरक्षर देते हैं अपने बगल में बठाकर वो भी देख लिया ट्रेलर में ही इस देश ने देखा कि कैसे आवाज इठाने वालों की आवाज का दमन किया जाता है ट्रेलर में ही लोगों ने देखा कि अगर पेपर लीग होता और अगर लोग नौकरी की माम करते हैं तो आप उनक्त पर लाठिया बरसाते है ट्रेलर में ही लोगों ने देखा कि अन्धाताओं पर आप सिर्फ लाठिया नी बरसाते हैं आसू गैस के गोले, लुकर झूटे.. उनक Apple गटें देख्खते इलेक्टोरल बॉंड पे आपके गोरख धंदे की कलेई इस देश के उच्छतम ने आयाले ने खोली है कि कैसे चंदा दो और धंदा लो और वसूली रैकेट आप चला रहे थे करमवार तरीके से नाम और डेट के साथ ये सपश्ट हो चुका है कि जब आपको कोई चंदा देता था तो उसको बड़े-बड़े कॉंट्रैक्ट मिलते थे आप कट ले रहे थे ये भी साफ हो चुका है कि अपनी CBI, ED, Income Tax से आप उस हर जगे छापा डालवाते थे जहां पर बाद में आतो कारवाई स्थगित हो जाती थी, कोई Approver बन जाता था तो ये वसूली रैकेट, ये Extortion रैकेट आप चला रहे थे आरे काला धन तो आप लाने वाले थे, 15 लाग बैंक अकांट में डालने वाले थे, कहां डाले आपने वो सब पैसे, असलियत ये है कि नीरव मोदी से लेकर मैहुल चोकसितो, किसी को तो वापस आप लेकर आने ही पाएं, काले धन की बात करते हैं, फिर आपने कहा, मैं गार लीजल पैस पर आने की, चीन को लाल आख दिखाने की, सारी जिद्मेदारी तो आपकी थी, सारी गारंटी तो आपकी थी, आपकी गारंटी नहीं, आपके खोकले जुमले होते हैं, उनको आप किसी भी नाम से पुकारिए, और अंत में मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ अपने मूँ से प्रभु राम का नाम मतलिया करिए, श्री राम हम सब की आस्था के, हमारे विश्वास के, हमारी परंपरा के, हमारी लोक संस्कृती के प्रतीक है, प्रभु राम मर्यादा पुरुशुत्तम है, अगर उनसे कुछ सीखते तो थोड़ी मर्यादा, थोड़ा स सम्मान थोड़ा आदर जरूर सीखते, आप की इन सब में कमी है, आप नाथूराम के भक्त है, आप नाथूराम का देश बनाना चाहते हैं, आप नाथूराम के पद्चिन्नों पर चलते हैं, आपके अंदर नफरत भी नाथूराम जैसी है, तो नाथूराम का नाम लिया करि क्योंकि श्री राम का जो नाम लेता है वो राम राज में यकीन करता है उस राम राज में यकीन करता है जहां पर देहिक देविक भौतिकतापा राम राज नहीं कहूं वियापा जहां पर गरिबो शोश्चितो वंचितो युवाओं किसानों महिलाओं का सम्मान होता है आपके टाइम निकालिए, वहाँ चले जाएए, अगले इंटर्व्यू में मणीपुर पर बात जरूर करिएगा, नौकरियों पर बात जरूर करिएगा, महंगाई पर अपना मुझ जरूर खोलिएगा, अनिथा इंटर्व्यू देने का क्या फाइदा, एलेक्शन राली में तो बड़ी-बड़ी फेकते ही हैं आप.